किसी चीज़ को सच्चे मन से चाहो तो पूरी कायनात उसे तुमसे मिलाने की कोशिश में लग जाती है। मेरी पहली फिल्म की शूटिंग गोरखपुर में चालू हुई थी और मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब मेरी फिल्म रिलीज़ हुई थी, शाहरुख खान की फिल्म डी डी एल जे हम मेरे यहाँ चली थी कुछ तीन हफ्ते और मेरी सिनेमा चली थी पाँच हफ्ते। आप मेरी फिल्म जो भी उठाएंगे ना, कोई माई का लाल नहीं बोल सकता कि इसने गंदगी किया, मैं लिख के दे सकता हूँ आपको। तो मेरा मानना ये है कि अगर आप में दम है तो आपकी ऑडियंस से लेके आपका बैंक बैलेंस से लेके ये होना चाहिए, ना कि ये, ये होना चाहिए। घोड़े की रेस है तो उसमें घोड़ा दौड़ेगा तो उसको बोलेंगे घोड़े की रेस। अगर उस रेस में गधा शामिल है तो वो घोड़े की रेस नहीं कहलाएगी।
अच्छा, घाघरा, चोली, साड़ी, बिस्तर, पल्लू, आपको लगता है भोजपुरी इंडस्ट्री इन सब से बाहर नहीं आ पा रही है? रीजन मैं आपसे ये इसलिए पूछ रहा हूँ कि आप बहुत कम काम करते हैं, सेलेक्टिव काम करते हैं और बोलते बहुत ज़्यादा हैं।
जी हाँ, क्योंकि ना हाँ, बहुत सही था।
<laughs> सही कहा मैंने? <laughs>
मैं यही रीज़न है कि मैं खुद ऊब चुका हूँ।
हाँ।
ये जो घाघरा चोली जो बिस्तर की बात कर रहे हैं, मेरा
हाँ, हाँ। मैं असल में कुछ अजीबो-गरीब नाम ढूंढ रहा था भोजपुरी फिल्मों के, तो फिर मुझे लगा कि वो मैं बोल नहीं पाऊंगा।
<laughs> नहीं, आप आप जहाँ पे इशारा कर रहे हैं वो लोग समझ जाएंगे कि जो आपने स्टार्ट किया है पता चल जाएगा लोगों को कि किस किस लिए आपने घाघरा चोली और बिस्तर की बात की है।
<laughs> हाँ। हम्म। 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 हम्म, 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 हम्म।
जी बिल्कुल, मैं सहमत हूँ और मैं ही नहीं, पूरा जो भोजपुरिया समाज है वो लोग भी सहमत हैं। सबसे पहले तो मैं बताना चाहता हूँ, मैं उत्तर प्रदेश आजमगढ़ से बिलोंग करता हूँ। तो मैं जो ठेठ भोजपुरिया होता है मैं वही हूँ। मेरी मैं एक जैसे बोलते हैं ना गांव, तो मैं उस गांव से आता हूँ जहाँ पे आ, मैं बताऊँ तो जो ढिबरी बोलते हैं, मिट्टी का तेल, उससे हमने पढ़ाई वढ़ाई की है, लालटेन, और एक बल्ब जला करता था। तो मैं, मैं वहाँ से आया हूँ। मोस्टली लोगों को लगता है कि शायद मैं दिल्ली उल्ली में पढ़ाई किया हूँ, लेकिन मेरी सारी पढ़ाई लिखाई जो भी मेरा जो मैं जो मेरा एजुकेशन है वो आजमगढ़ से ही है।
हम्म, हम्म, हम्म,
बट अपनी सोच ऐसी रही है कि ऐसा नहीं है कि मैं घाघरा चोली के मतलब
हम्म। तो, तो क्या एक्टर ही बनना था?
आ, मैं मैं बताऊं आपको तो <laughs> ये आप आप देख सकते हैं, ये बैट है मेरे पास, बॉल भी। तो क्रिकेट का मैं बड़ा शौकीन रहा हूँ, खेला भी हूँ। तो अगर मैं एक्टर नहीं बनता तो मैं फुल ट्राई करता क्रिकेटर का। हालांकि उस टाइम टी ट्वेंटी का ऐसा कुछ फार्मूला नहीं आया था।
फॉर्मूला नहीं था, टेस्ट और वनडे हुआ करता।
हाँ, नहीं तो हम भी आज देश विदेश का भ्रमण करते हैं।
हम्म, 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 हम्म। भाई आज सचिन होते, विराट होते।
<laughs> नहीं, सचिन विराट की बात नहीं, विक्रांत जरूर होते।
<laughs> विक्रांत, देखिए विक्रांत तो है ही, मतलब एक होता है ना कि हर बच्चे को एक टाइम पे सचिन बनना था या विराट बनना था।
हाँ हाँ बिल्कुल, अरे बाप रे, बहुत।
हम्म।
आप आगे कन्वर्सेशन जब हमारा बढ़ेगा तो मैं बताऊंगा, जो कभी कभी ऐसी चीज़ें होती हैं जो बोलते हैं ना कि अगर आप किसी चीज़ को सच्चे मन से चाहो तो पूरी कायनात उसे तुमसे मिलाने की कोशिश में लग जाती है। तो ऐसा हुआ भी है।
क्या चाहा आपने ऐसा?
मैंने जैसे आपने क्रिकेट का नाम लिया तो बचपन में हम सोचते थे कि यार ऐसा आए कि उस ग्राउंड में जाके हम भी खेलें।
हम्म।
होता है ना कि बड़े बड़े सेलिब्रिटी सचिन मिले, धोनी, तो बहुत अच्छी बात क्या हुई हमारे साथ कि सीसीएल सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग जो होता है और जिसके कैप्टन हमारे मनोज तिवारी जी हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और हमारी टीम में तीन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है।
रिंकिया के पापा हैं।
<laughs> जी हाँ बिल्कुल, रिंकिया के पापा और रवि किशन जी हैं, दिनेश लाल जी हैं, तीनों के तीन, मतलब सब लोग बहुत प्यार करते क्रिकेट से।
रवि किशन, हम्म, nirahua जी हैं, हाँ, तीनों सांसद हैं। हम्म, हम्म,
और हम लोग वानखेड़े से लेके आपको बता दूं बेंगलोर चिन्ना स्वामी, राजीव गांधी इंटरनेशनल, हैदराबाद, धोनी ग्राउंड जो अपना रांची का है, तो मोस्टली हमने सब जगह पे खेला और उसी तरीके से उसी क्राउड में खेला है। सचिन से मुलाकात हुई है, धोनी से मुलाकात हुई है, बड़े बड़े जो क्रिकेटर हैं उनसे मुलाकात हुई है। और बट यही था कि दिल से हम चाहते थे उस चीज़ को।
तो वो आपको मिल गया। शाहरुख खान की फिल्म का डायलॉग जो है वो एकदम सार्थक हो गया आपके लिए।
बिल्कुल जी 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 बिल्कुल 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 बिल्कुल।
बट एक्टिंग में कैसे आए फिर?
एक्टिंग मैं कुछ लोगों को पता भी होगा, कुछ लोगों को नहीं पता होगा। मेरे फादर इस फील्ड से काफ़ी सालों से जुड़े हुए थे और मेरी परवरिश भी उन्होंने ऐसे ही की थी। मुझे हमेशा वो ट्रेंड करते थे, तो मेरे बातचीत और मेरे चाल चलन, बॉडी लैंग्वेज कैसी है, तो मुझे समझ में नहीं आता था कि अपना अपना बाप कुछ ज़्यादा ही रोकता है।
क्यों क्यों कर रहा हूँ? हाँ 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 हाँ, वो सबको लगता है, ये आपको नहीं, ये सबको लगता है कि यार मेरी मम्मी तो नहीं, उसकी तो बड़ी कूल है, ठीक है, और मेरी बड़ी खड़ूस है।
<laughs> दूसरों के फादर उतना नहीं रोकते हैं। हाँ हाँ, बड़ी कूल है। हाँ, तो पापा मेरे ना हमेशा जैसे मैं चल रहा हूँ तो उसमें भी उनका क्वेश्चन होता था, मैं, मैं बात कर रहा हूँ तो उसमें भी अपना क्वेश्चन होता था। तो उस वक्त मुझे लगता था कुछ ज़्यादा ही अपने आप को दिखा रहे हैं, मतलब एक ऐसे ही फनी वे में भी। मेरे पापा ने कभी मुझे फिल्म देखने से नहीं रोका और ये मेरे लिए मतलब आप सोच नहीं सकते कितनी बड़ी बात थी। जब ये चीज़ें होती थी वहीं पे लोगों के साथ उल्टा होता था कि लोगों को जब लोग फिल्म देखने जाते थे खेलने को, अरे डांट कुटाई होती थी, दौड़ा दौड़ा के पेट, हाँ हाँ लटका <laughs> बच्चों को नहीं मार सकते।
डांट पड़ती थी। हम्म हम्म हम्म। पहले तो कुटाई ही होती थी, हमारी भी बहुत हुई है, बता अब तो अब ये सिस्टम आ गया कि अरे मार दिया तो तो भाई साहब झंडा मोर्चा निकल जाता है सब जो है।
हाँ, अरे ये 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 आप सही बोल रहे हैं। मतलब पहले ऐसा होता था कि हमारे <laughs> टीचर के पास हमारे फादर आके बोलते थे, मम्मा माँ बोलती थी कि जरा दीजिए इसको, हाँ दीजिए इसको।
लगाइए दो चार इसको। हाँ हाँ हम्म
लेकिन एक ट्रस्ट भी हुआ करता था कि वो सुधारने के लिए था, ना कि बिगाड़ने के लिए। तो हमारा ऐसा परिवेश रहा है कि हमारी एक सोच पहले से ही थी, डेवलप की गई कि आप अच्छा करिए और कहीं पे भी रहेंगे अगर आपकी सोच अच्छी है तो आप अच्छा करेंगे।
हम्म। तो फादर ने ट्रेनिंग तो आपको दी शुरू से, बट आए कैसे आप? पहला ब्रेक कब मिला? और फिल्में देखते थे तो भोजपुरी देखते थे, हिंदी हर तरह की देखते थे?
नहीं, मैं बताना चाहता हूँ उसके खिलाफ थे पापा बहुत ज़्यादा।
हम्म हम्म भोजपुरी के। अच्छा।
भोजपुरी के खिलाफ नहीं, भोजपुरी में जो चल रहा था उसके खिलाफ।
हम्म। जो चल रहा था, तो फादर फिल्मों में एग्जैक्टली क्या किया करते?
पापा मेरे, अब मैं आपको बताऊं तो
थोड़ा सा अगर बताएं।
पापा मेरे ना बहुत सारी फ़िल्मों में काम भी किए हैं। बी आर चोपड़ा साहब के साथ थे वो और उनको असिस्ट करते थे, बहुत मानते थे। दारा सिंह साहब उनके बड़े अच्छे मित्र हुआ करते थे और जितेंद्र जी भी उनके अच्छे खासे मित्र और विनोद खन्ना, मतलब ऐसे ऐसे हस्तियों के बीच में वो शुरू से रहे हैं। मुमताज़ जी जो हीरोइन है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, मेरा एक नाम है रोमी, रोमियो रोमियो लोग मुझे ज़्यादातर बोलते थे, तो वो नाम उन्होंने मुझे दिया था।
कुछ ऐसी हरकत की थी क्या आपने?
नहीं, हरकत में बचपन में मुझे याद नहीं कि मैंने क्या हरकत की थी, अब पता नहीं उन्होंने नाम रखा और बाद में लोग रिलेट करते थे कि ये रोमियो है। बट ठीक है, थोड़ा सा देखिए, मैं स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा था और पढ़ाई में भी कहीं ना कहीं अपने को ये ज़रूर था माइंड में कि यार अगर पास नहीं करते हैं तो बड़ी इंसल्ट होती है, अपनी तो होती है, फैमिली की भी होती है। तो मैं शुरू से मैं मम्मी का बड़ा वो रहा हूँ, लाडला। तो मम्मी, हाँ ममाज बॉय जिसको बोलते हैं, तो मम्मी को वो करने के लिए कि लोग हमारे गांव में ये होता है ना कि दसवीं पास हो गया, मतलब आप वहाँ पे एक मिठाई बटी थी और सात लोग पास थे ब्लॉक में, कल्याण का जमाना था और मैं मतलब स्टार बन गया।
ममाज बॉय,
मतलब आपको मैं क्या बताऊं, मुझे लग ही नहीं रहा था मैं क्या कर लिया, मतलब पैसे हैं नहीं लेकिन स्टार बना बैठा हूँ दसवीं पास करके, ठीक है, और उसमें से चार लड़कियां पास थी
दसवीं पास करके। हम्म। <laughs>
और जो बहुत पढ़ने में तेज थे ना वो सारे फेल, और अच्छे नंबर से मैं पास हुआ था, सिर्फ इंग्लिश में थोड़ा सा लोचा था, मतलब कुछ चालीस बयालीस नंबर मिला था, बट अदरवाइज अब उसके बाद अपना सम्मान ऐसा हो गया कि एक एटीट्यूड भी, हाँ भाई जो कर रहा अच्छा कर रहा, लौंडा सही जा रहा है ये, ठीक है, तो अच्छा किए जो भी था।
जलवा जलवा हाँ हाँ। हम्म,
आ, कभी भी आ, लोगों के नज़र में गलत नहीं आए,
हम्म,
गलत करते हुए भी <laughs> बच गए, नहीं पकड़े गए।
हम्म। <laughs> बच गए, मतलब पकड़े नहीं गए, पकड़े नहीं गए, ठीक है, जो पकड़ा नहीं जाता है उसने कुछ गलत नहीं किया।
हाँ
तो फिर मतलब पिताजी तो खिलाफ थे, उसके जो भोजपुरी सिनेमा में हो रहा है और आप भी कहीं ना कहीं उससे गुस्सा हैं, आहत हैं, जो भी आ, हम कहें, तो फिर शुरुआत आपने कैसे की?
जी, हाँ।
पहली फिल्म या पहला प्रोजेक्ट किस तरह से मिला?
मैं बताना चाहता हूँ कि जो मेरे पापा ना, जब मुझे मैं आया था, एक यहाँ पे एकता नगर है, चारकोप एकता नगर, तो वहाँ पे मतलब कि मैं बताऊँ तो स्ट्रगलर बोलते हैं लोग, वहाँ पे मैंने ऐसे ऐसे कलाकारों को देखा जिनको मैंने टीवी में देखा था, ठीक है। अब मेरे पापा ही मुझे छोड़ने के लिए आए थे, पापा मुझे आए थे, वो बोले थे कि पापा बहुत ही मेरे ना बहुत कहीं ना कहीं उनका जो एक्सपीरियंस मुझे काम आया मेरे पापा का, कि तुम इनके बीच में रहोगे तब तुमको समझ में आएगी। तो जब मैं यहाँ पे आया तो, तो मुझे लगता था ये सब तो सुबह चाय पीते हैं, शाम को दोपहर में वड़ा पाव खाते हैं, <laughs> इसका सिस्टम यही था। कुछ एक उसमें से गिने चुने एक्टर दिख गए जो टीवी कर रहे थे, कुछ एक फिल्में कर रहे थे।
अब अरे अच्छे अच्छे कलाकार, मैंने विजयराज जी को वहाँ पे देखा, मैंने नवाज को देखा, मैंने इरफान साहब को देखा था वहाँ पे, और भी टीवी के बहुत सारे एक्टर को देखा था। तो इन लोगों का आना जाना तो अपने को लगा जगह तो सही है भाई ये, ठीक है, लेकिन समझ में नहीं आ रहा था करना क्या है। तो जो मैं वहां पे था ना, तो मुझे एक बंदा टकराया, बोला कि फिल्म करोगे? अब मैं करोगे मतलब आए इसीलिए है, बट सच बताऊं तो उतनी अपने को समझ नहीं थी, बस खाली इसे बोल बोलना है कि हम झंडा गाड़ देंगे, लेकिन अब झंडा को गाड़ना कैसे है, उल्टा सीधा क्या पता नहीं, बस बोल दिया गाड़ना है।
अरे ये तो करने आया हूँ भाई। हम्म।
तो मीटिंग कराने लेके गया, और जिन जिनका नाम मैं बताना चाहूँगा अजय सिन्हा जी, जिन्होंने फिल्म बनाई थी ससुरा बड़ा पैसा वाला, और वो जो है ब्लॉक ब्लॉकबस्टर फिल्म थी वो, हिट।
और अभी मैं देख रहा था तो हम्म हम्म
मनोज तिवारी जी को उन्होंने लॉन्च किया था और उसमें रानी चटर्जी को भी लॉन्च किया था उन्होंने।
हम्म।
बड़ा गया एक ट्रिनिटी करके स्टूडियो, वहाँ पे डबिंग वबिंग चल रही है, उदित नारायण साहब आए हुए, श्रेया घोषाल। तो मैं ना जाती ही मुझे लगा अरे ये हो क्या रहा है मेरे साथ, <laughs> ठीक है। और उस टाइम अपने पास फोन था Nokia double one double zero, लेकिन गांव में फोन नहीं था।
ग्यारह सौ बहुत बहुत popular phone.
हाँ, Double one double zero मेरे पास था। अब मुझे गुस्सा भी इस बात का है कि फोन ही नहीं है, अब किसको बताऊं।
हम्म हम्म।
अब जब वो मदिया पर हमारा एक पोस्ट है, मार्केट है, जहाँ सब्जी उब्जी और सामान लेने के लोग जाते हैं, वहाँ पे पीसीओ पीसीओ हुआ करते थे, study booth, PCO booth booth. तो वहाँ पे शाम को ही लोग जाते थे। तो मैं वहाँ पे कम से कम दस बार कॉल कर चुका था कि कोई आया है क्या, गांव से कोई आया है? तो अरे भैया आ रहे हैं, आएंगे, इतना कहें मतलब जल्दी आ गए हैं आप, आ रहे हैं आ रहे हैं, कर रहे हैं सब। उनको भी रिलैक्स अपनी जो है। और बाकी बताओ क्या हाल है, ठीक है, कुछ काम वाम मिला कि नहीं? अब काम मिला तो वही बताना चाह रहा हूँ कि उसी चीज में गया। तो शाम को पापा आए तो फिर बताया मैंने कि ऐसी ऐसी चीज़ है, तो उन्होंने बोला अच्छा भोजपुरी है, क्या है? तो उन्होंने फिल्म के बारे में सुन रखा था कि साफ सुथरी एक अच्छी फिल्म बनाई थी अजय जी, और अजय सिन्हा जी ने कभी गंदगी को सपोर्ट नहीं किया था, जैसे होता ना। तो बोले हाँ करो, कहीं से शुरुआत करो, मिला है और हीरो ही करना, उनका ये था। पापा मतलब भाई हीरो ही है लड़का। अब मेरी अब उन्होंने मुझे बोला हीरो ही करना, फिर मुझे लगा अरे यार मैंने तो पूछा ही नहीं कि हीरो की क्या है।
हम्म। <laughs> मैंने तो हाँ कर दी कि ले आ बस।
हाँ कर दी मैंने।
हाँ।
अब मैं जब गया उनसे मिला, अजय जी आया बैठा बैठा बैठो बैठो। अब मैं देख रहा हूँ उदित जी गाना गा रहे हैं, श्रेया जी बैठी मुस्कुरा रही हैं, मैं भी सब जानता सबको था मैं। बात बात किए तो देखे तो उसको बोले कि हाँ ठीक है, अच्छा लड़का है, दिख रहा है मुझे, यही लुक का चाहिए, एक्टिंग वेक्टिंग कर लेगा, करा लेंगे। बोले एक्टिंग वेक्टिंग कर लेगा, करा लेंगे, उसी में जोड़ लिया, मतलब खुद ही क्वेश्चन और आंसर लेके खुद ही को करा दिया। भाई मेरा हो गया।
वो भी अब मैं पूछूं कैसे कि मैं क्या कर रहा हूँ, एक होता ना अंदर से डर भी लग जाता है, क्या पूछूं।
नाराज ना हो जाएगा बेटा चल तू।
हाँ, क्योंकि थोड़ा सा वो ऐसे भी
हम्म हम्म
मीडिया वीडिया वहाँ पे भी आई हुई थी।
हम्म।
तो हाँ, तो जब बुलाए तो बोले कि अरे बुलाओ बुलाओ उस बच्चे को बुलाओ। तो मैं गया ना, तो छोटा था और क्यूट और ज़्यादा दिखता था, तो बुलाए, हाँ तो अच्छा ये मेरा हीरो है। तो श्रेया घोषाल थी, उन्होंने मुझे बधाई दिया। अब उन्होंने बोला कि ये मेरा हीरो, मैं उसके बाद <laughs> मेरा ये मेरा हीरो है। मैंने बोला आप बंदा मुझे हटा भी नहीं सकता क्योंकि मीडियम बोल रहा है।
हाँ।
तो अपन को पहले लगता था कि मीडियम बोल देना मतलब हो गया, एग्रीमेंट हो गया ये, ठीक।
हाँ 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 हाँ।
तो उस टाइम ऐसा भी नहीं था कि आपके पास कैमरे वाली मोबाइल वोबाइल ऐसा कुछ था नहीं, लेकिन अंदर से एक जो होता ना, जो सुख मिलता है, अब बता रहा हूँ, नंबर ढूंढ रहा हूं मैं लोगों का कि मैं बताऊं कि मैं फिल्म करने वाला हूं।
ये बताऊं हाँ। <laughs>
और फिल्म की शूटिंग चालू हुई गोरखपुर में।
हम्म।
मेरी पहली फिल्म की शूटिंग गोरखपुर में चालू हुई थी। और मैं आपको बताना चाहता हूं, जब मेरी फिल्म रिलीज हुई थी, शाहरुख खान की फिल्म DDLJ हम मेरे यहाँ चली थी कुछ तीन हफ्ते, तीन हफ्ते चली थी, हाँ नहीं तीन हफ्ते से कम चली थी, क्योंकि हमारे यहाँ तुरंत डिमांड आता था बदलो बदलो ये सब, विजय पैलेस। और मेरी सिनेमा चली थी पाँच हफ्ते।
किस साल की बात है?
ये मुझे लग रहा है कि 2003 या 4 ऐसे।
अच्छा, मतलब तब जाके डीडीएलजे वहां लगी थी।
हाँ हाँ, बहुत बाद में आती थी ना फिल्में।
चलिए, नहीं, नहीं, डीडीएलजे तो अभी तक कहीं ना कहीं लगती रहती है।
मैंने बोला ना कि हमें बाद में पता चला कि अच्छा ये फिल्म चार साल पहले रिलीज है, हमको कहाँ आ जाए।
हम्म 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 हम्म।
आपको मैं बताना चाहता हूं कि उस टाइम ये जो इतना अभी आपको माध्यम मिल गया ना जानकारी की, बिल्कुल नहीं जानकारी थी। जो आपको न्यूज़पेपर में छप गया वही है आपकी जानकारी। और जो आ, मतलब कि डीडी न्यूज़ जो मिल गया आपको, बैठे हुए हैं नेशनल, जो वही आपको जानकारी, बाकी कुछ नहीं मिलता था। एक दूसरे के जरिए ही मिलता था कि दिल्ली में ये हुआ तो मुंबई में ये हो गया तो ये धमाका हुआ है, ऐसा ये सारी चीजें होती थी पहले ना। जानकारी कहाँ, बहुत ज़्यादा अभाव था पहले, तो वो एक अलग मज़ा था लोगों का। और मैं जब गया तो अब मैं क्या बताऊं, उस टाइम अपने पास बहुत कुछ था भी नहीं, लोग आते थे मिलते थे, अब हीरो बन गया हीरो बन गया, तो समझ में नहीं आता था कि बाइक से चले कि क्या करें, <laughs> एक होता है ना। लेकिन मैं बड़ा डाउन टू अर्थ रहा, बिंदास शुरू से रहा हूँ, जैसा था वैसा ही। तो लोग इन चीज़ों से ही मुझसे मोहब्बत करते थे। कहीं ना कहीं उनके लिए भी मैं नहीं बिगड़ा, उनके लिए भी कि यार भोजपुरी ही करोगे कुछ और, उनको ये डर था कि करते करते कहीं कुछ उस टाइप की ना हो जाए कि उठा उठाने लगे चोली और घाघरा, ठीक है ना, एक उनको था ऐसा।
<laughs> हम्म।
तो बट मैं माइंडसेट था मेरा कि नहीं मैं ऐसा नहीं करूँगा। तो वहाँ से मेरी जो शुरुआत हुई, मैंने जब फ़िल्में की, फिर उसके बाद मुझे रक्षाबंधन करके फ़िल्म मिली, वो भी बहुत अच्छी कहानी थी। और फिर मेरी फ़िल्म एक आई थी जो बहुत चर्चे में थी, उसका नाम था मुन्ना बजरंगी। मुन्ना बजरंगी भोजपुरी इतिहास की सबसे महँगी फ़िल्म बनाई गई थी और उसकी शूटिंग हुई थी कुछ पचास पचपन दिन।
आपको सब ज़्यादा पैसे मिले थे, नहीं मिले थे?
हाँ मुझे मिले थे पैसे,
मिले थे। चलिए, पहली बार एक्टर कोई मान रहा है कि हाँ मिले थे।
पैसे उस टाइम मुझे अच्छे मिले। और उसके बाद जब वो फ़िल्म हिट हुई तो उसके बाद तुरंत मुझे एक फ़िल्म आई जिसका नाम था दूल्हा अलबेला। आप मेरी फ़िल्म जो भी उठाएँगे ना, कोई माई का लाल नहीं बोल सकता कि इसने गंदगी किया। मैं लिख के दे सकता हूं आपको। मैं करता ही नहीं था, मैं बहुत वो था, मुझे नहीं करना उस तरीके का। होता ना कुछ एक प्राइवेसी होती है, प्राइवेसी आप कभी भी सिनेमा में नहीं दिखा सकते हो। हाँ ठीक, अब अलग बात है कि अब ओटीटी आ गया है, वो अलग है, जिसको देखना है उसको पता है कि मैं ये चालू कर दिया हूँ। लेकिन फैमिली के बीच में कैसे? मेरी तीन तीन बहनें हैं, मेरे चाचा चाचा की लड़कियां हैं, सब भैया भैया, सबको मैं भैया हूँ, और अचानक से मैं वो ऐसा एक अपने को भी कहीं ना कहीं, तो मेरा मानना ये है अगर कोई ऐसा कर भी रहा है तो शायद वो भूल चुका है अपनी फैमिली को, जो ये अचानक से एक हवा चली हुई है। तो मेरी कोशिश वही रही। मैंने फिर उसके बाद दूल्हा अलबेला में फिर हमारी जो जर्नी एक थी, सबको पता ही है, मी एंड मोना, हम वहाँ पे,
हाँ, वो कहानी मैं ज़रा डिटेल में जानना चाहूँगा कि कैसे शुरू हुई।
हाँ हम वहीं से मिले, फिल्म से मिले और दूल्हा अलबेला।
हम्म, दूल्हा अलबेला। हम्म,
मोना भी कहीं ना कहीं भोजपुरी से वही जुड़ी हुई थी, उनकी एक दो फिल्में आई थी और मैं तब अपने उसमें था, मैं स्टार हूँ, वो भी स्टार ही थी।
स्टार हूँ मैं तो। हम्म,
नहीं स्टार मतलब वो एटीट्यूड मैं कभी गंदा नहीं रखा, वो उसको शायद यही अच्छा लगा कि ये शोबाजी नहीं करता है, ये इसकी बॉडी ऐसी है कि लोग ऐसे लगता है कि कुछ दिखा रहा है। मैं वैसा ही हूँ, मैं वैसा ही मस्त मौला। हाँ आप मुझे कुछ समझाने आएंगे तो सुनूंगा, लेकिन कुछ ज़्यादा ही ज्ञान देंगे कि मैं ही सब कुछ करता हूँ तो फिर मैं भी आपको आपके तरीके से ले सकता हूँ।
ज्ञान देंगे तो नहीं सुनेंगे। हम्म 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 हम्म।
तो वो शायद उनको बहुत अच्छा लगता था कि ये शायद जो बोलता है वो करता है, मतलब जिन तरीके, मतलब मस्त है, काम पे ही फोकस, थोड़ा मोड़ा जो भी सारी चीज़ें हैं ये करने की कोशिश करते हैं। मोना जो है उनका, जैसे कि वो बिलोंग करती हैं बंगाल से, तो पापा मेरे शुरू से बोलते थे कि बंगाली लोग बहुत टैलेंटेड होते हैं, वो जैसे सिंगिंग में, राइटिंग में, एक्ट्रेस मोस्टली लोग वही के होते हैं ना। तो मैं बोला यार बात तो सही है, ये कुछ ज़्यादा ही, मतलब कुछ ज़्यादा ही एक फ्रेम आगे है। <laughs> कहीं ना कहीं आपको लगता है जब आपका को, को एक्टर तुरंत चीज़ों को पकड़ रहा है, डांस में बहुत अच्छा, तो मेरे वो शुरुआत हुई थी, I was not good, like I was not good, तो मैं, लेकिन ये मैं मानता था कि मैं अच्छा नहीं कर रहा हूँ, ये मुझे पता था। तो मैं अच्छा नहीं कर रहा हूँ तो मैं अच्छा करूँगा, ये मेरे लिए, ये अभी भी है। तो वो जो सोच भी थी ना मेरी, मैं जब बोलता था तो उनको बहुत अच्छा लगता था। मोस्टली लोग बोलते थे कि अरे मैंने अच्छा किया है, मैं नहीं बोलता था, जो कि बाकी लोग तारीफ करते थे। मैं हाँ नहीं बेहतर हो सकता है, और मैं बोलता था कि कुछ करेंगे।
आपको लगता था इससे और बेहतर किया जा सकता है। हम्म हम्म।
तो कहीं ना कहीं धीरे धीरे हमारे आप हम क्लोज हुए, बातचीत हमारी आगे बढ़ी, और बोलने के लिए तो लोग बोलते ही हैं, तो मैं उस टाइप का सांड हूँ और सीधा देखना अपने को, ठीक है। हाँ, जब आप की लेने पे आएंगे तो अलग तरीके से बात करेंगे, मतलब ही नहीं है। शुरू से कहावतें सुना है मैंने, मुहावरे बहुत सारे, ये हाथी चलती कुत्ते भौंकते हैं, तो बड़ा रिलेट करता था मैं इन चीज़ों को, ठीक है ना। आप आपको तय करना है कि आप कौन से जानवर हो, <laughs> ठीक है। तो ये ये मैं शुरू से अपने में बना के चलता था। तो हमारी जर्नी वहाँ से शुरू हुई, बहुत अप्स डाउन हुए हैं लाइफ में। उसके बाद फिल्में भी हमने किया, बट जब बीच में ज़्यादा गंदगी चालू हुई, अचानक से बहुत गंदगी चालू हो गई भोजपुरी में, फिल्म से ज़्यादा गाने होने लगे फिल्मों में, बारह बारह गाने, चौदह चौदह गाने एक फिल्म में।
एक फ़िल्म में। हम्म।
मैंने बोला हो क्या रहा है ये, और गाने भी माशाअल्लाह वही, घाघरा चोली भी कुछ नहीं है भाई, सब लोग उसमें शामिल ही थे। मैं अपने आप में थोड़ा सा वो, जिसका लोगों ने विरोध भी किया, अपने आप को बड़ा ये समझता वो समझता है। समय कुछ सालों तक बड़ा ही वो था, लेकिन मेरे अपने लोगों ने हमेशा मुझे जो जिन जो मेरे पिलर रहे हैं, हालांकि मैं तब भी बिगड़ता नहीं, मुझे मालूम है, पढ़ के आए हैं जीवनी हम सबकी कि होता क्या है कब, तो उसमें बड़ा बिलीव रहता था अपने को, खुद रिचार्ज करते रहते थे अपने को। तो चीज़ें चलती रही चलती रही।
हम एक चीज़ मिस करके प्रपोज किसने किया था आप दोनों में से?
यार एक चीज़ बताऊं, जब आप किसी की मोहब्बत में पड़ते हो ना, तो वो देखिए मोहब्बत जैसे आंखों से ही होती है ना, तो वो वही होता है।
अच्छा वैसा वाला सीन था। हम्म मतलब दो म्यूचुअल था।
ये जो फिल्मी फंडा है कि ला भाई अंगूठी मैंने तेरे को डाल दिया, I love you, ये सब ये शाहरुख खान ने किया है।
हम्म हम्म। <laughs> नहीं नहीं तब भी होता है।
ये तो पहले इशारों इशारों में कुछ,
कुछ कहानियाँ ऐसी होती हैं कई बार लड़की अप्रोच करती है लड़की को पहले पसंद आ गया लड़के को पहले बट यहाँ मामला आपका दोनों एक दूसरे को हम्म हम्म हम्म
अब मैं ऐसे ही था, एक दूसरे की लाइकिंग हो गई और अच्छे लग रहे हो, वो बढ़ जाता है मैटर, वो चीजें हो जाती हैं।
हम्म।
हम गाना थोड़ी गाते हैं। तो मुझे हाँ हाँ बट मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद मैं अक्खड़ टाइप का ही था, मोना की तरफ से था, हाँ, क्योंकि वो बहुत स्वीट उनका जेस्चर है, जैसे होता है ना कि वो केयरिंग भी, तो उसके बाद मैं मैं लाइक हाँ, बट लाइकिंग शुरू से थी हमारी।
ना नहीं नहीं वो तो है। हाँ। तो घर वाले मान गए आराम से।
हाँ, मेरी फैमिली, जैसे मेरे फादर, मैंने बोला ना कि वो बहुत, मेरे फादर से मोना की बहुत जमती थी।
हम्म।
क्योंकि मेरे पापा फ़िल्म लाइन से और पापा मेरे टैलेंटेड लोगों को बहुत मानते थे और उनको बहुत, और वो मुझे समझते थे कि थोड़ा सा अभी नया नया है, नौसिखिया टाइप का है, अब इसको क्या समझाने जाए। मोना जो बहुत ही केयरफुली सारी चीज़ों को सुनना, बताना, पापा से मेरे अलग टाइप से बात होती थी। तो मैंने बोला अरे यार यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही अलग बातें हो रही हैं।
बहू और ससुर के बीच में जो है दोस्ती अलग थी।
हाँ मतलब वो पापा मेरे बहुत ही, तो हम कहीं ना कहीं सीक्रेट तरीके से बहुत बार गई भी है मोना मेरे गांव, मतलब शादी के पहले।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म
हाँ वो गई हैं पापा, तो उनके तरफ से बहुत सारी, उनकी मम्मी मुझे बहुत पसंद करती थी मोना की, मतलब उनको ऐसा दामाद, मतलब ऐसा लड़का ठीक है जो भी।
हम्म हाँ हाँ।
तो हमारी अंडरस्टैंडिंग कहीं ना कहीं हमारे साथ साथ फैमिली की भी थी। उनसे लफड़ा बिल्कुल नहीं था सर, बहुत अच्छा था।
समझ गया, मतलब लव स्टोरी में लफड़ा नहीं था, मतलब टचवुड सब ठीक ठाक, ओके। अच्छा, एक चीज जिस पे आप बहुत एम्फेसाइज करते हैं, जो गंदगी जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसके बारे में लोग बात नहीं करते, जैसे मैं अवधेश मिश्रा जी का इंटरव्यू किया मैंने, जो कि कैरेक्टर आर्टिस्ट जो, तो उन्होंने भी इस तरफ बहुत, वो भी बड़े नाराज थे इन चीज़ों से कि मतलब ऐसा हो, तो ये शुरू कैसे हुई
शुरू अब, अब मैंने बोला ना कि ऐसा भी नहीं कि यहाँ पे तो ऐसा है कि ये ये बोलने की जरूरत नहीं, लोगों को पता है कहाँ से बढ़ी है, लोगों ने बढ़ा।
या बढ़ी कैसे, मतलब?
जैसे मैं बताऊं, लोग मोस्टली सिंगर लोगों को ब्लेम कर जाते हैं, बट मैं बताऊं, देखिए एल्बम हर जगह बन रहा है, ठीक है, बट आपने जिन जिन बंदों ने या जिन किसी ने लाया उनको और उन्होंने उनके सरीखे काम किया, आपने लाए होते कि नहीं भाई अब आपका हो गया, अब हम ऐसे काम करवाएंगे ये वो, आपने ऐसा नहीं किया। आप जो है उनको लाने के साथ साथ उनकी ही चीजों को रख रहे हो, तो जब तक उनको आप चेंज नहीं करोगे तो चीजें कैसे बदलेंगी। मैं किसी को भी ब्लेम नहीं दे रहा हूं। प्रोड्यूसर सबसे पहला कि प्रोड्यूसर ने लाया है और डायरेक्टर भी सहमत है। मोस्टली मैं मैं बताना चाहता हूं कि मैं मैं जानता हूं इस फील्ड में, मैंने देखा है, बेचारे लोग कोशिश तो कर रहे हैं अभी फिलहाल राइट now कि कुछ चेंज आ जाए, लेकिन वही बात आ जाती है कि घर फैम परिवार चलाने के चक्कर में वही भेड़ चाल चल रहे हैं कि क्या करें, हमको भी जिंदाबाद नारा लगाना ही है, ठीक है। तो वो नारा लगाने के चक्कर में ना वो ढेर हो गया है गंदगी का। तब्दीली अभी चालू हुई है।
अच्छा, आपको लगता है कि जो सिंगर्स आए, जो एक भोजपुरी में म्यूजिक वीडियोस का जो एक दौर शुरू हुआ, Pawan Singh हैं, खेसारी हैं, तो क्या इनके आने के बाद ये चीजें ज्यादा हुई?
जी देखिए, हम किसी दो लोगों को या पांच लोगों को पकड़ के टारगेट नहीं कर सकते हैं।
वो बिल्कुल आएंगे, क्यों नहीं आएंगे, सबको बनना है। और
लेकिन जबकि इनकी फॉलोइंग मैं देखता हूँ बड़ी गजब की है, मतलब लोग
नहीं बिल्कुल आपने आपने जो बोला है वही है। मैंने बोला क्या कि जैसे ही उनकी अच्छी अच्छे फॉलोअर्स हैं, मतलब उन उस आर्टिस्ट को देखना पसंद कर रहे हैं वो लोग, तो आपको क्या करना चाहिए स्मार्टली कि आपको अच्छे कॉन्सेप्ट वाली, अच्छी स्टोरी वाली, मतलब जो एक होता है ना समाज में जो जिसको देखा जाए, तो आप सोचिए कितनी बड़ी ऑडियंस हो जाती है।
हम्म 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 हम्म
आपकी ऑडियंस घटी क्यों? जैसे कि आज मैं खुल के बोल सकता हूं कि अगर यही बात है तो आपकी सिनेमा तो अरबों में बननी चाहिए थी, करोड़ों का खेल होता ना, क्योंकि हम पॉपुलेशन में बहुत ज्यादा है। जैसे आपने बोला अभी कि बहुत, क्यों
बड़ा बेल्ट है। मुझे कोई बता रहा था दस राज्य ऐसे हैं जहां पे भोजपुरी समझने वाले लोग हैं और भोजपुरी दर्शक है। दस राज्य, और यूपी बिहार,
द, दस रात से भी ज्यादा है, उससे भी ज्यादा है।
मतलब मुझे जो किसी ने एक फिगर बताया था, मतलब हाँ हम्म नहीं नहीं वो तो वो तो हर जगह आपको इंडियन तो विदेशों में भी मिल जाएंगे।
मैं कहीं जाता हूं मुझे मिल ही जाते हैं वहां। हाँ हाँ, वो वहां अच्छे बसे हैं। मैंने बोला ना साउथ में भी जाएंगे ना, थोड़े टाइम का पता चलेगा, अच्छा ये कहाँ कहाँ से हैं आप?
हाँ हम्म हम्म हम्म
<laughs> ठीक है भैया हम जौनपुर से हैं, तो दादा आए थे तो ये था वो, तो मतलब ये है। लेकिन वो किसका फैन है? वो जूनियर एनटीआर का फैन है, वो वहां के लोगों का हो गया। तो मेरा मानना ये है कि अगर आप में दम है तो आपकी ऑडियंस से लेके आपका बैंक बैलेंस से लेके ये होना चाहिए, ना कि ये, ये होना चाहिए। सीधा मैं बता दिया, ऐसा भी नहीं कि धीरे धीरे। तो मल्टीप्लेक्स में जाने के बजाय आपका सिंगल थिएटर ही बंद हो गया। आप जहां पे करोड़ों की फिल्मों की बात करते थे वहां पे आप ट्राई करते हैं लाखों में बनाने की। तो मैं कैसे मान लूं कि बहुत बड़ी ऑडियंस आपको सपोर्ट करती है? नहीं करती है। कैसे करती है आप मुझे बताइए।
क्या यूट्यूब पे ही गाने सुनते हैं?
हाँ, ये आपने जो बोला है,
क्या सोशल मीडिया ही वहां पे है? मतलब जो
देखिए सोशल मीडिया की बात करेंगे तो मैं बहुत सारी चीजें जानता हूँ, ठीक है, फिर मैं भी बहुत बड़ा स्टार बन जाऊंगा, मतलब अगर वही दिखा के करना रहे तो बहुत चीजें हो जाएंगी। वो उसकी बात नहीं है, बट मैं जेन्युइन मैंने देखा, जैसे नाम लिया आपने, है उनकी फैन फॉलोइंग, उनको लोग जानते हैं। अच्छा सॉरी, फैन फॉलोइंग होना और जानना मेरे मान मतलब मेरे लिए फर्क है। जैसे मैं अक्षय कुमार का बहुत बड़ा फैन, ऋतिक रोशन का बहुत बड़ा फैन, मैं उनका फॉलोअर नहीं हूं ऐसे कि मैं उनको फॉलो नहीं, मैं फैन तभी रहूंगा जब वो अच्छा कर रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि जानना और फैन होने में फर्क है। तो ऐसा मुझे ऐसा लगा कि जान रहे हैं लोग, ना कि फॉलो कर रहे हैं। आप शायद मेरी बात को समझ सकते हैं, मैं जो बोलना चाह रहा हूं कि मुझे ऐसा लगता है कि फैमिली में हर कोई जानता है, लेकिन वहीं पे फॉलो नहीं करते हैं।
कि लोग सेल्फी तो खिंचवाते हैं, फिल्म देखने नहीं जाते हैं।
नहीं जाएंगे,
हम्म
नहीं जाएंगे।
हम्म हाँ मतलब भीड़ लगा देंगे कि दिखता कैसा है वो देख लेंगे।
वो भी सेल्फी, वो भी धक्का उक्का मार के कि मैं भी खिंचवा लूं, बस ऐसा। आजकल तो खैर जाने दीजिए वो सारी बात।
हम्म
तो मेरे हिसाब से आपको तय करना है कि अगर आपको कोई जान रहा है, इसका मतलब नहीं है कि वो आपका फॉलोअर है।
आपका फैन है, ठीक। हम भी सारे आर्टिस्टों को जानते हैं, मोस्टली साउथ से लेके पंजाब इंडस्ट्री से लेके और भोजपुरी और बॉलीवुड सबको जानते हैं, लेकिन हम सबके फॉलोअर और फैन नहीं हैं। कुछ लोगों के हम फॉलोअर और फैन हैं। तो भोजपुरी की विडंबना यही है कि जिसको कोई जान रहा होता है तो उसको भी वो लोग कन्वर्ट कर देते हैं कि इसके बहुत बड़े फॉलोअर्स हैं। कुछ कभी कभी मस्ती के लिए भी लोग देखते हैं ना, मजे के लिए भी कि चलो कुछ तो देखते हैं वो उस टाइप का,
हम्म हाँ बिल्कुल देखते हैं। हम्म हम्म। तो तो लोग देख रहे हैं तभी बन रहा है।
तो वो लोग चालाकी कर रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं वो लोग, उनको अच्छे से पता है, सबको पता होता है भैया।
तो क्या ऑडियंस की सोच बदल दी है या क्या है?
नहीं, सोच क्या बदली है, देखिए
मतलब कंटेंट देखिए, कहते हैं जो बिकता है वही दिखता है।
वही दिखता है, बिल्कुल बिल्कुल।
तो तो कोई तो वजह कि ऐसा कंटेंट अगर अश्लील कंटेंट भोजपुरी में बन रहा है, बिक रहा है तो बन रहा है।
हम्म तो आपने भी जैसे बात किया ना मोबाइल यूट्यूब, तो बिल्कुल वहां पे चल रहा होगा, मैं मानता हूं।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन वहीं पे जिस चीज के लिए हम सिनेमा का नाम क्यों ले रहे हैं, फिर सिनेमा कैसे आ गया?
हम्म हम्म। सिनेमा तो इन दिनों हर जगह ही डाउन पड़ा है, थिएटर तो
नहीं देखिए, तो वह सही बात भी है ना, जब अच्छा देंगे तो लोग देखेंगे।
हम्म।
अरे मैं तो खुश हूं, वो चाहे भैया वो किसी भी स्टार की फिल्म हो, चाहे मेरे अक्षय कुमार की फिल्म हो, ऋतिक रोशन की फिल्म हो, शाहरुख खान की हो, किसी की भी हो, अच्छी बनाओ जाएंगे। मैं तो खुद अब आधा फिल्म देख के निकल गया हूं, क्या बकवास बनाए हो। तो ये मैसेज भी जाना चाहिए लोगों को, ये मैसेज। अब देखिए लोग जोर लगाए हुए हैं कि मैं चेंज कर दूंगा, मैं कर, ट्राई कर रहे हैं लोग, कोशिश तो कर रहे हैं ना। और मैं बोलता हूं कि अगर कंपटीशन नहीं होगा तो आप अच्छा नहीं करेंगे। भोजपुरी में कंपटीशन नहीं है उस तरीके की एक्टिंग को लेके, सिनेमा बनाने का कि मुझे अभी ये रिकॉर्ड तोड़ना है, ऐसे करना, वहां पे एल्बमों का है।
अच्छा।
हाँ, पैसा कमा ले बस, वही चल रहा है
कि पैसा कमा ले बस, वो मतलब पूरी तरह से जो है फोकस एक ही चीज पे है कि एल्बम से क्योंकि पैसा आ रहा है।
टोटली एल्बम। आप आप सर्च करिए अभी देखिए कितना, मुझे लगता है कई हजार या लाखों में भी चला गया होगा एल्बम, ये बहुत है।
हाँ हाँ बहुत हर रोज लॉन्च होता है।
तो रीजन क्या है
मेरे पास हर रोज तीन से लेके चार खबरें जो हैं वो ये आती हैं कि फलाने एक्टर ने जो है ये एल्बम लॉन्च कर दी है और फलाने एक्टर ने ये एल्बम, मतलब लगातार लगातार खबरें ये, मतलब रोज डेली मुझे लगता है चार पांच तो मेरे पास आती खबरें, पता नहीं कितनी लॉन्च होती होंगी।
जी एल्बम तो हाँ, तो डेली लॉन्च हो रहा है ना भैया, एल, मतलब एल्बम का ज्यादा है, फिल्मों का बहुत कम है।
हम्म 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 हम्म।
मतलब कंपेयर टू एल्बम करेंगे तो अब कमाई है कि नहीं है, बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि उतना बड़ा लोग रिस्क नहीं ले सकते।
फिल्म से कमाई नहीं है। हम्म हम्म।
बट ये अगर कहा जाए कि लोगों ने रिस्क नहीं लिया तो ये झूठ बोलते हैं लोग, क्योंकि मुझे बहुत अच्छे से याद है, बहुत अच्छे अच्छे लोग आए भोजपुरी सिनेमा में, लेकिन उन लोगों को निराशा मिली क्योंकि आपने उनसे पैसे तो लिया लेकिन कमा के नहीं दिया। देखिए हम एक्टरों की बड़ी जिम्मेदारी होती है कि हमें अगर कोई फॉलो करेगा तो क्यों फॉलो करेगा। मैं बताऊं आपको डर होना चाहिए, जब आप दर्शक को दर्शक को डर होना चाहिए, यार मुझे ऋतिक जैसा डांस करना तो कितनी मेहनत करनी पड़ेगी, यार मुझे ऋतिक जैसा लुक देना है तो कैसा करना पड़ेगा, यार मुझे एक्शन करना है। ये जब डर एक्टरों में रहेगा, एक्टर में, कि भाई मैं मैं करूंगा तब ना मुझसे लोग डरेंगे, नहीं तो यहाँ पे क्या है ना भोजपुरी में जिसको देखो वही हीरो बना, जिसको देखो वही कुछ भी बन रहा है, तो आम जनता को लगी अबे साला ये क्या कर रहा है, इससे अच्छा तो ये कर लेगा, और सच में वो कर लेगा। <laughs> तो वो जो चीज एक डर होती थी वो देखिए मैंने बोला ना कि अगर आप में डर नहीं है तो आप सक्सेस भी नहीं हो सकते हो। डर मतलब आप ऐसा नहीं कि आप खत्म होने के कगार पे नहीं, एक डर होता है कि अरे यार मैं अगर ये नहीं करूंगा तो मैं फेल हो जाऊंगा। भोजपुरी में है ही नहीं, पाँव छू लूंगा पास हो जाऊंगा, गले लग लूंगा पा, पास हो जाऊंगा, अच्छा लिख दूंगा फेसबुक सोशल मीडिया पे तो पास हो जाऊंगा। जो ये इजी मिल गया ना, इजी वे, यही गर्त में डाल रहा है और आने वाले टाइम में और भी चीज़ें खराब करेंगे। लेकिन एक साइड में और बोल दूं, चीज़ें बदल रही हैं और बहुत अच्छे, जब आपके साथ कुछ जब बदलाव होता है ना वो तुरंत नहीं दिखता है, मतलब होता है ना उसमें समय जाता है।
हाँ, वक्त जाता है, बर्बाद करने में भी वक्त लगता है और आबाद करने में भी वक्त लगता है।
हाँ तो हाँ तो वो चीज हो रही है, लेकिन मैंने बोला कि अगर घोड़ा है, घोड़े की रेस है तो उसमें घोड़ा दौड़ेगा तो उसको बोलेंगे घोड़े की रेस।
हम्म। हम्म।
अगर उस रेस में गधा शामिल है तो वो घोड़े की रेस नहीं कहलाएगा। तो हमारे तरफ क्या है कि गधा को घोड़ा बना के दौड़ाने की कोशिश है, और वो हर एक तरीके से
आपका निशाना है किस पे?
निशाना, मतलब आप देखिए मैं खुल के आप अब मैं क्या बोलूं, वो मैं भी हो सकता हूं खुद के लिए
नहीं, मैं उतना शायद भोजपुरी नहीं इंटरनली समझता हूं जितना शायद आप समझते होंगे।
नहीं समझते। नहीं, आप देखेंगे तो आप तुरंत पकड़ लोगे।
हाँ।
आप अभी नाम ले रहा हूं अल्लू अर्जुन,
हम्म हम्म।
जब पुष्पा, अरे भाई ठीक है पुष्पा डायरेक्टर ने किया, लेकिन उसने किया क्या अल्लू अर्जुन ने? जब वो डांस करता है, जब वो एक्शन करता है, जब वो लुक देता है, आप देखिए ना डायरेक्टर ने कितने मतलब सारे उनके जो आर्टिस्ट होते हैं सारी चीज, मतलब वो लोग वो लोग पैसा भी इसी चीज का ही लेते हैं कि मैं सब कुछ निचोड़ के दूंगा, जनता हमें फॉलो करने लगेगी। आपको चलने नहीं आता है, कैसे आप स्टार बन गए, कैसे हीरो बन जाते हो। आपका एक होता है, आज आप देखिए जैसे लोग स्टार किड्स को बहुत टारगेट करते हैं, मैं सही बता रहा हूँ, लोग बहुत मेहनत करते हैं। आप देखो ना उनके डांस का भी देख सकते हैं, आप उनके एक्शन का भी देख रहे हैं, the way ही मतलब जब वो डायलॉग वायलॉग भी बोलते हैं तो वो कहीं ना कहीं उस उस चीज़ को करते हुए आए हैं, वो लोग असिस्ट करते हैं, बहुत सारी चीज़ें। तो जब मेहनत करके कोई आएगा तब ना निकालेगा।
ये चाचा का लड़का वो चाची का लड़की है भैया, एक ही ही दिखा है तोहार भैया, ये बनी है तोहार, हैं ई के भैया। जैसे मान लीजिए कि आप कोई फिल्म कर रहे हैं तो एक भाई साहब आए, आप हाँ भैया बैठिए, तो अपन को तो पता ही नहीं है कि ये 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 दूसरा हीरो है। <laughs> अपन को अंदाजा ही नहीं है। कान में आके बोला गया भैया यही है, करेंगे साथ में आपके, क्या करेंगे, यही है विष्णु यही बने हैं। <laughs> हाँ भाई ये विष्णु बने हैं, अभी सामने वाला डिस्टर्ब कि हो क्या रहा है और उससे वन टू वन करना है उसको <laughs> सीन। तो ये चीजें कहीं ना कहीं आपको पीछे, आप जो करना चाह रहे पीछे चले गए आप।
हाँ, मतलब किसी को भी उठा के आपने जो है हीरो बना दिया, कुछ भी।
किसी को भी कर रहे हैं भाई, किस हीरो से लेके मोस्टली जो करेक्टर आर्टिस्टों के साथ गलत हो रहा है।
तो आप हम्म
मेरा बहुत टैलेंटेड टैलेंटेड लोग भोजपुरी में हैं, बहुत अच्छे अच्छे एक्टर हैं भोजपुरी में, लेकिन कहीं ना कहीं लोगों के मानसिकता ऐसी है कि यार अरे यार इतना रोल है उसको बुला लो फलनवा को, मामा का लड़का है बहुत दिन से बोल रहा था, खड़ा कर दो उसको।
हम्म हाँ हाँ हम्म हाँ हम्म हम्म
अरे यार आपको मालूम है एक एक्टर की वो जगह दे रहे हो आप, वो बेचारा एक एक्टर को मिलेगा तो क्या करेगा। यही चीज अगर बॉलीवुड में हुआ होता तो आपके बहुत सारे एक्टर आते ही नहीं, जिनको आप राजपाल जी के नाम जानते हैं, नवाज के नाम जानते हैं। बहुत सारे एक्टर आपके भोजपुरी इंडस्ट्री में है जो बहुत टैलेंटेड है, बहुत सारी टैलेंटेड हीरोइनें हैं, बहुत सारे टैलेंटेड विलन है, मतलब बहुत ऐसे ऐसे लोग हैं। मैं मेल, अगर मैं हीरो में थोड़ा सा लोचा है, बट अदर साइड में बहुत अच्छे अच्छे कुछ एक नए टेक्नीशियन आ रहे हैं, नई टीम के साथ आ रहे हैं, करना चाह रहे हैं, लेकिन जब उनको भी दे दोगे कि भैया ये घोड़ा है बहुत अच्छा, उसकी पुताई उताई करके दिया आपने, और वो जब पहुंचा रेस कराने तो बोला अरे भैया तो गधा है।
हम्म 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 वीएफएक्स लगा दो, घोड़ा बना दो।
<laughs> तो बोले नहीं भैया आप देखिए वहां पे घोड़ा लिखे हैं ना तो ये घोड़ा है।
हम्म हाँ मैं समझ गया।
<laughs> तो ये चीजें
तो तो लास्ट में ये बताइए कि क्या सुधर सकता है,
बिल्कुल
क्या किया जाना चाहिए आपके हिसाब से?
मेरे हिसाब से आ, मैं बताऊं कि मुझे ऐसा लगता है, इसीलिए that's why I am doing Bhojpuri cinema. मुझे सीरियल से बहुत सारे ऑफर आते हैं और हाँ जी बिल्कुल, मैंने हिंदी सीरियल किया दो तीन, और रियलिटी शोज किए मैंने।
हिंदी सीरियल या भोजपुरी? हम्म हम्म, नहीं नहीं वो किए हैं, बट अभी जो ऑफर है।
हाँ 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 वहीं से आते हैं, लेकिन मुझे मालूम है कि बदलाव हो रहा है और उस बदलाव का मुझे हिस्सा बनना पड़ेगा।
हम्म
थोड़ी कुर्बानी देनी पड़ेगी, कुर्बानी इसके पहले भी दिया है, थोड़ी कुर्बानी और दे दें, जैसे देश आज़ाद करना है। तो ये आज कहीं ना कहीं आप लोगों की भूमिका इसमें बहुत अहम होगी। मुझे लगता है कि अब वो समय आ गया जब आप खुल के बोलिए, जैसे बॉलीवुड के खिलाफ, मैं बोलता हूँ खिलाफ ही क्या, आप सच बता रहे हो, सारी सच्चाई आ रही है ना, उसमें क्या है।
सच्ची बता नहीं, हम तो हर हर जिसका इंटरव्यू करते हैं भोजपुरी में उससे पूछते हैं इतना अश्लीलता क्यों है, ये क्या ये ऐसा फिल्म का नाम होता है?
हाँ
हम तो पूछते हैं।
हाँ नहीं हाँ, मैं मैं मैंने बोलना है यही है ना कि देखिए जब आप सच को सच बोलोगे और झूठ को झूठ, अपने आप लोगों में एक ऐसी चीज आ जाएँगी कि भैया ऐसे खाने पीने की बात अलग है, लेकिन बंदा जैसे रोल कैमरा एक्शन होगा आपकी लग जाएगी। तो वो खुद ही आपका सामना तभी करेगा जब वो सच्चाई में चल रहा हो। और मीडिया ही एक ऐसा माध्यम है, पहले भी था लेकिन अभी तो बहुत पावरफुल हो चुका है, जहां से लोग बहुत डरते हैं अच्छा करने के लिए कि यार मैं बना रहूं। और जिस दिन मीडिया ने ठान लिया कि बेटा हम तुमको तभी रखेंगे जब तुम अच्छा करोगे, तुम्हारे तोतले या चोचले तभी हम सहेंगे, जैसे अभी रियलाइज हो गया ना बॉलीवुड को कि आपको भी तभी ऊपर रखा जाएगा जब आप दो सिनेमा अच्छा दो। हमने साउथ को बुलाया थोड़ी था।
आया है वो खुद।
और वैसे भी भारत, भाई मैं तो ये भी हैरान हूं कि लोग बांटते क्यों हैं।
हम्म हम्म हम्म
हमारा देश एक है तो भारत की इतनी सारी भाषाएं हैं तो ऐसी बहुत सारी उसी लैंग्वेज की फिल्में बनेंगी।
इंडियन सिनेमा हम्म हम्म।
आपको तो और गर्व होना चाहिए, प्राउड फील करना चाहिए, यार एक इंडस्ट्री वाट लगा रही है, बाकी लोगों जा रही है फिल्में। तो मसला वो नहीं है। ये जो चला है ना प्रचलन कि जैसे ये जरूर मैं बोलूंगा कि जैसे बोलते हैं ना कि राजा का बेटा राजा बनेगा, नहीं, अगर दम है तो बने। हीरो का बेटा हीरो बनेगा, नहीं, अगर दम है तो बनेगा, नहीं है तो बहुत सारे स्टारों ने के बच्चे भी नहीं बने हैं, ठीक है ना, और लो, उन लोगों ने इतना जोर नहीं दिया है।
तो बने हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये लोगों में आ गया है कि भैया ऐसा नहीं है कि ये फलाने कुमार के या फलाने कपूर के या फलाने खान के लड़के हैं तो चल जाएंगे, अभी ऐसा बिल्कुल नहीं है। और मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है। मैं यही, और भोजपुरी में भी धीरे धीरे सौ में बीस परसेंट, सौ में बीस परसेंट लोगों की सोच जो है कि अच्छा करेंगे, लेकिन मेरा मानना यही है कि अच्छा आप तभी कर सकते हैं जैसे आप, चलिए क्रिकेट टीम का मैं एग्जांपल देता हूँ कि आपका बहुत अच्छा कैप्टन खड़ा कर दो, लेकिन उसको अगर खिलाड़ी अच्छा नहीं दोगे तो नहीं खेल पाएगा, ठीक है। तो आप अगर भोजपुरी में बदलाव करना चाहते हैं तो अच्छी टीम लाना बहुत ज़रूरी है, ना कि आप सब्जेक्ट लाइए लेकिन उसको कौन दर्शा पाता है, कौन दिखा पाता है, एग्जीक्यूट कर पाता है, वो वही फिर सार्थक होगा, अदरवाइज फिर बातें रह जाएंगी।
एग्जीक्यूट कौन करता है राइट। हम्म। तो ये तो भोजपुरी की फिटनेस तो उम्मीद करते हैं ठीक होगा। आप अपनी फिटनेस के लिए क्या करते हैं वैसे?
<laughs>
आ, कुछ उस पर भी?
मैं फिटनेस तो मैंने बोला ना पापा मेरे पापा मुझे यहाँ पे तो अभी इंग्लिश में हो गया, ये पुशअप है, ये बहुत ज़्यादा, मैं बहुत तीन तीन ढाई ढाई घंटे पसीना मेरा बहता है।
हम्म हम्म। जिम में खूब पसीना बहाते हैं आप?
और मैं वैसे एथलीट हूँ, तो मौका मिलेगा तो चले जाते हैं हम लोग ग्राउंड पे। अपने पैसे हर जगह बांट रखे हैं हमने, मतलब जितने कमाते हैं तो जिम में भी है, क्लब में भी है। कि देखिए मेरा एक ज़रूर मैं बोलना चाहूँगा लोगों से कि आप कितना भी कुछ अर्न कर लो पैसा वैसा, लेकिन एक बार जैसे ही सेहत खराब होती है ना तो सब कुछ हिल जाता है। मतलब आपका दिमाग काम करने बंद कर देता है। इवन आप अपनी बात हटा दीजिए, आपके कोई बहुत करीबी भी रहता है, कोई आपका मित्र हो या आपके फादर हो या आपकी मदर हो, सिस्टर हो, उनको कोई ऐसी बीमारी आ जाती है तो आपका भी रूटीन गड़बड़ हो जाता है। तो मेरा मानना यह है कि सर्वप्रथम लोगों को फर्स्ट अपने सेहत पे ध्यान देना चाहिए, ठीक है। और सेहत दिखाने के लिए नहीं, वो आपको इंटरनल फील होना चाहिए कि मैं फिट हूं, ठीक है ना, वो फीलिंग आनी चाहिए। जरूरी नहीं है कि आपका <laughs> पंद्रह इंच का वो डोला हो, ऐसा नहीं है। वो फिटनेस आप आपके फेस पे फिटनेस दिखती है, फिटनेस आपका, हाँ, कोई गलत तरीका ना अपनाए। आजकल जिसको देखो वही गूगल करके यूट्यूब पे जाके, और बहुत लोग गल, गलत एडवाइस भी करते हैं लोगों को, ये कर लीजिए ये हो जाएगा। अच्छा, बहुत लोगों को लगता है कि मैं कम खाना खाऊंगा तो मैं पतला हो जाऊंगा, या नहीं खाऊंगा तो और पतला हो जाऊंगा। उनको पता ही नहीं कि वो कितनी बीमारियों को इन्विटेशन दे चुके हैं। तो ये लोगों को पता ही नहीं है। अब उनकी भी गलती नहीं, जो बता रहा वो मूर्ख है। मेरे से मोस्टली लोगों ने पूछा, मैं हालांकि जब से आया हूँ, शायद मेरे आई मतलब जो भी है मेरे को फिटनेस आइकॉन ही बोलते हैं लोग, मतलब इंडस्ट्री में। तो मेरा यही है कि भैया ज़रूरी नहीं है कि आप ऐसे बनो, ज़रूरी आपको कद काठी भगवान ने अलग दिया है, मुझे अलग दिया है। तो ये बोलना कि मैं तुम्हारे ही शेप में आ जाऊंगा नहीं पॉसिबल है। घोड़ा हाथी के शेप में नहीं आता ना तो हाथी घोड़े के शेप में जाती, वो दुबला पतला होता रहता है। ये इंटरनल आपको लगता है कि मैं फिट हूं बस, और फिट रहना सबसे बड़ा मंत्र है भाई। और आप फिट हो तो हिट हो, क्योंकि आपकी जो चेहरे की स्माइल होती है वही आपका सक्सेस होता है।
बिल्कुल, और स्माइल आपकी भी बनी रहे और भोजपुरी इंडस्ट्री की भी लौट आए, लौट आए।
जी बिल्कुल बनी रहे, बिल्कुल बिल्कुल आ जाएगी, आ जाएगी।
और भोजपुरी इंडस्ट्री की भी अंदर से सेहत अच्छी हो जाए, जो आपने कहा है, ऊपर से नहीं दिखे, अभी तो ऊपर से भी नहीं दिख रही है, अभी तो ऊपर से भी जो है शर्टलेस नजर आ रही है, तो वो भी ठीक हो जाए तो फिर मुलाकात करेंगे आपसे।
से जी जी जी
हो सकता है अगली बार जब हम बात करेंगे तो शायद कुछ सुधार आए और
जी बिल्कुल, मैं चाहूंगा कि आप मेरे से ही बात करिए और सेम हम टॉपिक को उल्टा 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 करके मैं बात करूं कि देखिए नहीं हमारी टॉपिक यही रहे, इसी मैं मुद्दे पे रहे कि देखिए भैया वो चीज हो गई।
आगे बढ़ाएंगे उस, हाँ उल्टा करेंगे, हाँ, कि हमारी इंडस्ट्री नहीं का, हाँ, हम्म,
तो बट मैं बार बार बोलता हूँ कि मीडिया बहुत चीज बदली है, और जैसे आपने बोला ना कि कहाँ से बदला जाता है, मैं बार बार बोलता हूँ माध्यम, माध्यम जिस हिसाब से लोगों को फेसबुक पे मिल गया है, इंस्टाग्राम से मिल गया है, ट्विटर से मिल गया है, ये यूट्यूब से मिल गया है।
हम्म, हम्म,
अब वो मीडिया वहीं पे आके करेक्ट कर दे। क्या है कि वहीं पे जैसे किसी ने कुछ डाला ना कि फलाना ये, वहीं पे मीडिया आ गई।
हम्म, हम्म,
मैं आपको बताऊं दूसरे दिन से ही बंद हो जाएगा उनका।
हम्म,
हमारे इंडस्ट्री के पीछे मीडिया है ही नहीं।
हम्म, मेन स्ट्रीम मीडिया
मैं बता रहा हूं है ही नहीं वो।
हम्म।
और जो मीडिया है भी तो बेचारे कहीं ना कहीं वो लोग उनसे ही जुड़े हुए हैं, नहीं है।
नहीं नहीं मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं है मेन स्ट्रीम क्योंकि हैं तो यूट्यूबर्स हैं और उनका उनकी भी दाल रोटी शायद वहीं से चल रही है।
आप आप बिल्कुल। तो मेरा मेरा यही है कि आप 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 लोग बहुत कुछ तय कर सकते हो, क्योंकि उनको डर ही नहीं है ना, उनको इस चीज का डर ही नहीं है कि कौन मुझे बोलने वाला है, कोई मेरा पापा ही नहीं है, कोई हाँ आप आप उन्हीं भगवान है, ठीक है, जो करेगा वो सही करेगा।
हम्म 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 अपुनिच भगवान है। चलिए हम भी कोशिश करते हैं क्या किया जा सकता है और फिर बैठेंगे इस डिस्कशन पे।
जी जी।
और मुझे लगता है कि एक ये हमें राउंड टेबल डिस्कशन करना चाहिए भोजपुरी इंडस्ट्री के चार पांच दिग्गज लोगों को बिठा के और वी शुड डिस्कस कि क्या कमी है, कैसे ठीक हो सकती है।
<laughs> बिल्कुल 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 हाँ हाँ हाँ, हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट
I think ये मेरे दिमाग में अभी भी आइडिया आया, बट अगर आप कहें तो इस आइडिया को हम आगे ले जा सकते हैं।
बिल्कुल करिए, बिल्कुल करिए। मैं तो मैं हमेशा रेडी हूँ मैं इन चीज़ों के लिए।
इसमें आपको मेरी हेल्प करनी पड़ेगी।
बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं करेंगे।
तो ठीक है, डन।
ओके,
ये हम जल्द लेकर आते हैं। Thank you so much.
thank you, thank you.